हेलो दोस्तों, बड़ों को मेरा प्यार भरा प्रणाम और छोटों को ढेर सारा प्यार। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, हम भी ठीक हैं। आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। अभी ब्लॉगिंग की स्टार्ट कर रही हूँ मैं दिन के साढ़े ग्यारह बजे से, जो आई हूँ घास काटने के लिए। आज खेतों में आई हूँ। तो आज बहुत अच्छी धूप आई है, बहुत अच्छी क्या कहूँ, इस धूप ने बहुत ही जान ले ली है। घास काटने में बाप रे इतनी आफत आ गई, पसीने ही पसीने हो गए और घास काटने का भी मन नहीं कर रहा है अब। अभी छाया में आई हूँ। तो अब राखी भी चले गई है और आठों भी चले गई है तो बस और हमारे वही वही वाले दिन आ गए हैं अब। अब आ रहे हैं काम काज वाले दिन जो मडुआ हो गया है, जो मैंने कल दिखाया था आपको। फिर ऐसे ही अब काम बढ़ते जाएगा तो बादल आते तो कम से कम छाया होती तो घास काटने में उतनी दिक्कत नहीं आती। यहाँ से आगे को मायके वाली वीडियो बना के लाई थी, उसी को डालूँगी और उसको देखकर आप लोगों को पुराने दिनों की याद आ जाएगी, जो मुझे भी आई बहुत ज़्यादा बचपन की याद। तो आज यहाँ इतनी ज़्यादा धूप लगी है कि बता नहीं सकते हैं, बहुत ही पसीना पसीना हो रहा है और धूप से हालत ख़राब हो गई है, जिससे घास काटने में भी बहुत सारी दिक्कत आ रही है। अब जाते हैं, हमारा घास हो ही गया है, अब जाते हैं हम घर की ओर, मिलते हैं आगे को। आज मैं आपको ऐसी चीज़ दिखाने वाली हूँ जिसको देख के आप लोगों को ज़रूर हंड्रेड परसेंट कह सकती हूँ कि पुराने दिनों की याद ज़रूर आएगी और आप लोग बहुत ज़्यादा मिस करोगे मेरी तरह। वो चीज़ शायद आजकल बहुत कम घरों में मिलती होगी। मेरे मम्मी पापा ने अभी तक वो चीज़ें संभाल के रखी है, जिसको देख के मुझे भी आ ही जाती है फिर पुराने दिनों की याद। तो ये वो चीज़ है, सबसे पुरानी चीज़ है जो मैं आपको दिखाती हूँ। ये है मण, इसमें इससे चावल भरते हैं। और ये है नाली, ये छः मण की होती है, जो ये क्या कहते हैं इसको छः बार डालेंगे इसमें तो एक नाली हो जाएगी। और ये है हमारी सबसे पुरानी केतली हमारे दिनों की, जब हम छोटे थे तो अभी इसको यूज़ नहीं करते हैं तो इसमें डाला है सरसों। और ये है सूप, इसमें चावल आवल साफ किए जाते हैं। और ये है चान, इसको जो ओखल कूटने के बाद वो होता है ठूठ कहते हैं, उसको चाला जाते हैं। ये है वैसे सबसे पुराना वाला, हमारे दिनों वाला, ये आजकल नया ले आए हैं मम्मी लोग। और ये है लौकी का, जो पापा ने बना रखा है इसको। इसमें बीज ईज डालते हैं, पुराने ज़माने में हुआ करता था, लेकिन पापा हमारे आजकल भी बनाते हैं इसको। और ये है चाड़, इसमें पुराने ज़माने में घी रखते थे, बल घी रखा जाता था इसमें। और ये है नाली, सॉरी पाली, पाली, इसमें दही जमाते थे।
और ये है फिरकू, जिससे मट्ठा बनाते हैं। मट्ठा बनाते थे पुराने ज़माने में, आजकल लाइट नहीं होती तो मम्मी लोग आजकल भी यूज़ करते हैं इसका। और ये है प्याट। शायद आजकल वाले इस प्याट को नहीं जानेंगे कोई भी, हमें भी नहीं पता होता। हमारे पापा बहुत ज़्यादा, हमारे पापा के पास बहुत ज़्यादा हुनर है हर चीज़ का, हर चीज़ का। तो पापा इसमें रस्सी बनाते हैं, बनाते थे पहले, आजकल तो नहीं बनाते हैं अब। रस्सी और जो गाय बच्चों के लिए जोड़ा, क्या कहते हैं उसको, गलियों गलियों बनाते थे इसमें। और ये भी वही है, ठ्याक। हम इसको ठ्याक बोलते थे और गाना भी गाते थे। गाना क्या है, ऐसी मज़ाक में ठ्याक में ठ्याक दया ठ्याक कहते थे, ये वही है। तो इसमें रखा जाता था मट्ठा पुराने ज़माने में। तो इसको कहते हैं हदबार, इसमें मट्ठा बनाई जाती है। इसका तो मम्मी लोग आजकल भी यूज़ करते हैं। और ये है टेबल लैंप। ये हमारे जब हम छोटे थे तो तब लाए थे मम्मी पापा लोग इसको, पता नहीं कौन लाया था, मुझे तो याद नहीं है। तो इसमें यहाँ से डालते थे, वो चौड़ी पट्टी टाइप की होती थी, इसको खोलते थे फिर यहाँ से डालते थे इसमें, फिर इससे लाइट को ऊपर नीचे करने वाला होता था, तो हम कम ज़्यादा करते थे। हम इसमें दादा और मैं और बहनी किताब पढ़ते थे इससे। और ये है राशन टीन, ये शायद ही अब कहीं नहीं दिखेगा मेरे ख्याल से, अब पता नहीं, लेकिन जहाँ तक ख्याल है नहीं दिखेगा। इसमें ये फौजियों का होता था पहले के ज़माने में, फौजियों को इसी में खाना देते थे शायद, इसी में खाना खाते थे। तो पापा और चचा इसको घर लाए, एक दो और हैं, तो इसको अभी यूज़ नहीं करते हैं। तो इसमें कील रखे हैं, सामान ऐसे ही रखा है। और ये है झाड़ू भाभियों का, जो पापा बुनते हैं अभी भी। और आगे है ये सिलबट्टा टाइप का, जो इसमें मसाले कूटे जाते हैं। इसमें मसाले मम्मी लोग अभी भी यूज़ करते हैं इसको। ये है हमारी सबसे पुरानी नल टूटी, ये तो आजकल भी दिखती है, लेकिन ये हमारी सबसे पुरानी है, तो मैं अभी दिखा रही हूँ इसको। मुझे भी बचपन के दिन बहुत ज़्यादा याद आ गए, ताज़े हो रहे हैं। दादा लोगों को बहुत ज़्यादा मिस कर रही हूँ मैं। और ये भी वही है लौकी का, जो पापा ने बनाया है, ये तो ख़राब हो गया है। और ये है लालटीन, जो ये लाए मेरे दादा, ये आजकल भी यूज़ करते हैं इसको।
और ये है दन्नी दन्नी, इसमें दाल आल दलते हैं। अम्मा बता रहे थे कि उस ज़माने में ये वाला दन्नी आठ रुपये में लाए थे। और अम्मा कह रहे हैं उस ज़माने में मेरे पास दस रुपये तक भी नहीं थे तो यहीं गाँव के किसी ने दिया ये, फिर बाद में दिए होंगे पापा ने, अम्मा ने पैसे उनको। और ये है ढोलक। ये ढोलक अभी भी ज्यों का त्यों है। मुझे अच्छे से याद है जिस दिन ये ढोलक रखा, ये ढोलक पापा ने रखा। ये सबसे पुराना ढोलक है जो अभी भी जैसा का तैसा है ये। थोड़ा फट गया है शायद ये। और ये उस टाइम पे रखा था सोलह सौ रुपये में। सोलह सौ या पंद्रह सौ कुछ ऐसा ही रखा था उस ज़माने में। ये किसी के पास नहीं था यहाँ सब जगह, ये सिर्फ़ हमारे पास था। तो अगर कहीं कुछ होता था तो हमारे यहाँ से लिया, ले जाते थे लोग। और ये है रोटी रखने वाला सुज। इसको भी यूज़ करते थे मम्मी लोग, इसको अभी भी यूज़ करते हैं, दूसरे है वो। और ये है पेट्रोमैक्स, इसको भी यूज़ करते थे। इसमें भी आग जलती थी और उजाला होता था। यहाँ से अब पुरानी चीज़ हुई तो ख़राब हो गई है। और ये इसको मैं कैसे भूल सकती हूँ? ये है पापा की अटैची सूटकेस। ये सबसे पुरानी सूटकेस है पापा का ये। जब पापा छुट्टी घर आते थे तो इसी में सामान लाते थे, ऐसी दो चार सूटकेसों में लाते थे पापा सामान। तो ये है वो पुराना सामान जो मैंने आपको इस इस सब चीज़ से मिलवा लिया है, लेकिन इसमें अच्छे से मुझे जो पता नहीं होगा तो आप लोग कमेंट करके उनका नाम बताना। ये है चमकीला पत्थर, हम इसको बचपन में कहते थे शीशा ढूंढ। दद्दा मैं और बहनी इसको बहुत ज़्यादा ढूंढते थे। छोटे छोटे भी होते थे, इससे बड़े भी होते थे, ऐसे भी होते थे। अमा तो ती भण देख बरन पुरान दिनाना याद उम्र छी न, पुरान दिनाना याद।
हाँ पुराने जमाने दस बजे टूक जाने का याद हो गया।
उही दिन निक भ्याना अमा,
हाँ।
उही दिन निक भ्याना। है मेरी चाची, भाभी और यहाँ पर बच्चे हैं, मेरी अम्मा। और यहाँ पर है वही सामान, वही वाला जिनको देख के सब लोगों को आ गई पुराने दिन की याद। और यहाँ पर है पूर्वी, यहाँ पर है मम्मी। और भी बहुत सारी चीज़ है पुरानी दिखाने के लिए, तो मैं इस बार इतना ही दिखा रही हूँ। जब अगली बार आऊँगी तब और चीज़ दिखाऊँगी, जो हल जो होते हैं तो वो अगली बार दिखाऊँगी।